Ethane to normal butane, ethane से बदलिए किसमें, नॉर्मल butane में। तो ethane यही है हम लोगों का। यदि सी एल टू और सनलाइट, ध्यान दीजिए, यदि क्लोरीन और सनलाइट हो तो फ्री रेडिकल बनेगा, और यहाँ पे ये जो है मोनो क्लोरीनेशन होगा। तो मोनोक्लोरिनेशन मतलब एक ही क्लोरीन जोड़ेंगे और एक क्लोरीन जोड़ेंगे तो C H three C H two C L ऐसा बन जाएगा। देखिए CONVERSION में साइड प्रोडक्ट से मतलब नहीं है, पढ़ाई एक लिमिट का चीज है, देख रहे हैं ना। और पढ़ाई जब तक लिमिट में ना हो, क्योंकि अनलिमिट का कोई अंत नहीं है दुनिया में। आप सोचिएगा जो सर बहुत नॉलेज ले लेंगे, कभी मत सोचिए, यानी नॉलेज का कोई अंत नहीं है। तो ये ethane से बन गया इथाइल क्लोराइड, इथाइल क्लोराइड या आई यू पी ए सी में क्या कहेंगे, क्लोरोइथेन। इस क्लोरोइथेन पे सोडियम ड्राई ईथर रख के हीट करेंगे, ध्यान दीजिए। तो जैसे ही हीट करेंगे तो यहाँ पे जितने कार्बन है, जैसे दो कार्बन है ना, तो ये चार कार्बन का प्रोडक्ट बन जाएगा, ये हो जाएगा butane. अनब्रांच है तो इसी का नॉर्मल butane. और चलिए बताइए यहाँ से यहाँ किस रिएक्शन के नाम से जानते हैं, सोच लिए मन में, ठीक है। यदि आंसर आ गया तो ठीक है, और नहीं तो फिर उसको अच्छा से मेहनत कीजिए। इस रिएक्शन को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, वुर्ट्ज रिएक्शन। याद आया, कल ही ना बताए थे वुर्ट्ज रिएक्शन। ठीक, तो चलिए नेक्स्ट आगे, आगे क्लेमेंसन रिडक्शन बात करेंगे।